रोग के विषय में आज हम चर्चा करेंगे। रोग क्या है? तो रोग की परिभाषा यह हो सकती है कि जब कोई व्यक्ति सामाजिक, मानसिक और शारीरिक रूप से कई तरह की कष्टों में हो तो हम इस अवस्था को रोग कह सकते हैं। रोग दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला है संक्रामक रोग और दूसरा है असंक्रामक रोग। तो संक्रामक रोग के विषय में हम बाद में चर्चा करेंगे, पहले हम बात करते हैं असंक्रामक रोग के बारे में। असंक्रामक रोग कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे कि प्रदूषण की वजह से होने वाले रोग, जैसे एस्बेस्टोसिस, सिलिकोसिस, इस तरह के जो रोग हैं उसको हम कहते हैं प्रदूषण की वजह से होने वाले रोग। कई तरह के श्वसन रोग और लंग्स की समस्याएँ तथा खांसी और ब्रोंकाइटिस भी प्रदूषण की वजह से ही होता है। उसके बाद उम्र के साथ बढ़ने वाले रोग, जैसे कि डायबिटीज़, हाई ब्लड प्रेशर, ये सारे जो रोग हैं ये उम्र के साथ बढ़ते हैं। उसके बाद कुछ ऐसे रोग होते हैं जो जन्मजात रोग होते हैं, यानी कि जन्म से ही जो रोग होते हैं वैसे रोग को हम कहते हैं जन्मजात रोग। उसके बाद अनुवांशिक रोग होते हैं, जैसे हीमोफीलिया, सिकल सेल एनीमिया, उसके बाद क्लिनफेल्टर सिंड्रोम्स, डाउन सिंड्रोम्स और वर्णांधता यानी कि कलर ब्लाइंडनेस। ये सारे जो रोग हैं ये सारे रोग अनुवांशिक रोग हैं, यानी कि ये सभी असंक्रामक रोग हैं। असंक्रामक रोग का मतलब होता है ऐसे रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में कदापि नहीं फैल सकते। लेकिन एक बात यहाँ समझनी पड़ेगी कि जो अनुवांशिक रोग होते हैं वह एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित हो जाता है, जैसे कि हीमोफीलिया या फिर वर्णांधता इत्यादि। तो ये थी ये असंक्रामक रोगों की बात थी। अब हम बात करेंगे संक्रामक रोग के विषय में। संक्रामक रोग ऐसे रोग होते हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकते हैं, यानी कि those type of disease which are separate from one person to another. ये कम्युनिकेट करते हैं, इसको हम कम्युनिकेबल डिजीज़ भी कह सकते हैं। तो ऐसे रोगों में बहुत सारे रोग आते हैं, जैसे कि टीबी, ट्यूबरकुलोसिस। तो टीबी क्या है इसके विषय में हम आगे पढ़ेंगे कि जैसे कि टीबी का फुल फॉर्म हो गया ट्यूबरकुलोसिस, और यह माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया की वजह से होता है, और यह बैक्टीरिया खांसने या छींकने के कारण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। और इस बैक्टीरिया की सबसे बड़ी बात यह है कि यह बॉडी के अंदर जिस स्थान को क्षतिग्रस्त करता है वहाँ ट्यूबरकुलिन नामक एक टॉक्सिन स्रावित करता है जो बॉडी के उस हिस्से को क्षतिग्रस्त करता है। इस रोग से बचने के लिए बीसीजी यानी कि बेसिलस क्लेमेट ग्यूरिन का टीका लगाना पड़ता है बच्चों में, और फिर वो टीका इस रोग से प्रतिरोधकता कायम करती है। उसी तरह से बीमारी है काला आज़ार, यह लिस्मेनिया डोनाभानी से फैलने वाली बीमारी है। उसके बाद है मलेरिया, ये आप तो सभी जानते हैं कि मच्छर काटने से मलेरिया होता है। फीमेल एनाफिलिस मॉस्क्यूटो जब काटता है तो वह मलेरिया पैरासाइट्स को ढोने का काम करता है। मलेरिया पैरासाइट्स जो होते हैं वो कई तरह के होते हैं, जैसे कि Plasmodium vivax, Plasmodium malariae, Plasmodium falciparum. तो ये सारे जो ये प्लाज्मोडियम्स हैं, ये सारे प्लाज्मोडियम्स अलग अलग तरह के होते हैं। इसके विषय में भी हम आगे चर्चा करेंगे। उसके बाद है आपका फलेरिया, ये कम्युनिकेबल डिजीज़ है और यह सेंट फ्लाई से फैलता है। बुचरेरिया बेनिक्रॉप्टाई नामक वर्म की वजह से यह बीमारी होती है और इस बीमारी में व्यक्ति के पैर फूल जाते हैं और यह असहनीय पीड़ा एवं दर्द और कष्ट का कारण होता है। एड्स एक गंभीर बीमारी है। एड्स को एड्स हम इस तरह से इसका फुल फॉर्म कर सकते हैं कि एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, जो कि एचआईवी नामक वायरस से होता है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ब्लड कम्युनिकेशन के माध्यम से या फिर अनैतिक यौन संबंध से फैलता है या फिर यूज़ किए गए निडल या सिरिंज का जब इस्तेमाल पुनः किया जाता है तो इसके माध्यम से यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में कम्युनिकेट कर जाता है। तो इसके विषय में भी हम डीपली चर्चा करेंगे। तो ये सारे जो बीमारियाँ हैं ये कम्युनिकेबल डिजीज़ है, यानी कि संक्रामक रोग है। संक्रामक रोग किसी भी व्यक्ति में या तो रक्त के माध्यम से फैल सकता है या फिर सांस के माध्यम से फैल सकता है या फिर वायु के माध्यम से यानी कि बाय एयर, या फिर जल के माध्यम से या दूषित भोजन करने से भी फैल सकता है, जैसे कि अमीबिएसिस एंटअमीबा हिस्टोलिटिका से होता है, एस्केरिएसिस एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड से होता है। उसके बाद कालाजार की बात मैंने बता ही दी है। रेबीज रेबीडी वायरस से होता है, यह कुत्ता के काटने या फिर कुत्ता जैसे और भी एनिमल्स होते हैं जैसे कि बंदर हो गए, इन सारी चीज़ों से भी ये फैलते हैं। उसके बाद टाइफाइड सेलमोनेला टाइफी से फैलता है। तो इन सारी चीज़ों की विस्तृत चर्चा हम करेंगे, आप बने रहिए हमारे वीडियो पर और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। धन्यवाद।